नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सभी को अपने इस वीडियो में। दोस्तों आज का ये वीडियो बहुत ज़्यादा खास होने वाला है, तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत जरूर देखिएगा और जानकारी अच्छी लगे, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। दोस्तों ये जो पौधा आप देख रहे हैं, ये जो पेड़ देख रहे हैं, ये आपने अधिकतर देखा होगा, आपके गाँव के आसपास लगा हुआ मिल जाता है। इसके साथ ही साथ ये आपको सड़कों के किनारे पर भी ज़्यादा मात्रा में लगा हुआ मिल जाता है। दोस्तों इसको कहा जाता है करंज। दोस्तों करंज की दो तीन प्रजातियां होती हैं, जिसमें एक लता करंज होती है, एक पेड़ करंज होता है। और दोस्तों ये करंज की औषधि बहुत ज़्यादा है। ये गंजेपन की समस्या को दूर करता है, ये आँखों दांतों के रोग में अच्छा काम करता है। और इतना ही नहीं दोस्तों, अगर आयुर्वेद की बात करूं तो आयुर्वेद के मतानुसार करंज जो है वह घाव, कुष्ठ रोग, पेट की बीमारी और बवासीर जैसे भयंकर रोगों को ये दूर करने में सक्षम माना जाता है। दोस्तों ये देखिए, अभी इस समय ये करंज फूलों से भर चुका है, तो पहले इसके फूलों का ही मैं प्रयोग बता देता हूँ। जिनको डायबिटीज़ है, जो शुगर के मरीज़ हैं, तो डायबिटीज़ में आप इस करंज के फूलों को ले लीजिएगा, साथ में पलाश के फूल, करंज के फूल और दोनों को फूल को लेकर के आपको उसमें सूखा हुआ करेला मिला लेना है। इन सभी तीनों औषधियों को आपको 10-10 ग्राम ले लेना और फिर आप अगर चूर्ण सेवन करते हैं तो ये डायबिटीज़ को कंट्रोल करता है, ये शुगर की बीमारी को दूर करने में सक्षम माना जाता है। दोस्तों ये करंज बवासीर में अच्छा काम करता है, जिनको बवासीर हो गई है, खूनी बवासीर या फिर बादी बवासीर। दोस्तों करंज को हिंदी में करंज, करंजवा या फिर इसको संस्कृत में करंज के नाम से जानते हैं। तो चलिए हम बता देते हैं बवासीर में कैसे आप इसको प्रयोग करेंगे। अगर बवासीर रोग हो गया है तो हल्की सी करंज की छाल, यानी एक ग्राम करंज की छाल और एक ग्राम नीम छाल, अगर दोनों को लेकर के आप क्वाथ बना करके प्रयोग करेंगे तो मात्र दो दिन में ही कब्जे को दूर करेगा और बवासीर जैसे भयंकर रोग से छुटकारा मिल जाएगा। दोस्तों करंज आँखों के लिए अति हितकारी माना जाता है। जैसे कि करंज बीज के अगर पेस्ट को दूध में पका करके ठंडा करते हैं और इसे छान करके अगर आँखों में काजल की तरह लगाते हैं तो आँखों के रोगों में लाभ होता है। दोस्तों दांतों में बहुत अच्छा काम करता है, जिनके दांतों में कोई दिक्कत है, अगर दांत चमकदार नहीं है, दांतों में दर्द होता है, पारिया की शिकायत है, दांतों में कीड़े लग गए हैं, तो ऐसे में आप इस करंज की एक टहनी को तोड़िएगा और तोड़ करके आप उस करंज की टहनी की दातुन करें तो दातुन करने से दांतों के समस्त प्रकार के रोग दूर हो जाते हैं। करंज के प्रयोग से खांसी में अच्छा आराम मिलता है। दोस्तों अगर तीन ग्राम करंज के बीज के चूर्ण में अगर मधु मिला करके अगर चाटते हैं तो कुकर खांसी और बलगमी खांसी में अच्छा लाभ मिलता है। दोस्तों किसी किसी को करंज की थोड़ी ज़्यादा मात्रा लेने से इसमें उल्टी होनी शुरू हो जाती है, इसलिए आप इसकी मात्रा 500 मिलीग्राम से एक ग्राम तक प्रयोग कीजिएगा। ये बहुत ही अच्छा औषधि है, ये चर्म रोगों में अच्छा काम करता है, खून को शुद्ध करता है और ये आपकी नस नस में ताकत प्रदान करता है। तो ये जो आपके आसपास दिखता है पौधा ना, ये पेड़, ये मामूली मत समझिएगा। छोटी छोटी बीमारियों से अगर आप ग्रस्त हैं या बड़ी बड़ी बीमारियों से ग्रस्त हैं तो मेरे वीडियो को देखते रहिएगा। मैं शुरू से लेकर एंड तक सभी बीमारियों को इलाज संभव कराता हूँ। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइएगा और वीडियो को लाइक करके ही जाइएगा। मिलेगा अगले वीडियो में। धन्यवाद, नमस्कार।